नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder Easyway global. चलिए आज हम बात करेंगे Pmo के बारे में, प्रधानमंत्री कार्यालय के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक बेहतर ही विकल्प है हम सभी के लिए, चाहे आप ITI के हो, चाहे आप किसान हो, चाहे आप भारत के युवा हो, चाहे आप पढ़ रहे हो, नहीं पढ़ रहे हो, किसी भी तरह से आप हैं तो आपको इस वेबसाइट के माध्यम से बहुत सारा जानकारी और बहुत सारा हेल्प मिलता है। आपके पास कोई आइडिया है जो आइडिया आप भारत सरकार को बताना चाहते हैं, या उस आइडिया को आप यहाँ पे इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, या उस आइडिया पे आप काम करना चाहते हैं, आपके पास फंड की कमी है, आप किसी भी ऑफिसर्स के सामने, किसी नेता के सामने कहने के बाद भी आपको सहायता नहीं मिल रहा है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, अपने आइडिया को सीधे प्रधानमंत्री कार्यालय तक पहुंचा सकते हैं और इस आइडिया पे प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से आपको मदद दी जाएगी। ये पहला यहाँ पे। दूसरा है कि अगर आप भारतीय नागरिक हैं, छात्र हैं, टीचर्स हैं, बैंक कर्मी हैं, रेलवे अधिकारी हैं, एयरफोर्स में, नेवी में, किसी भी डिपार्टमेंट आप काम कर रहे हैं, या आप गांव के किसान भी हैं, तो आपके पास किसी भी तरह का कोई शिकायत है, किसी अधिकारी को लेकर, किसी फंड को लेकर, किसी भी तरह की समस्याएं हैं, आप प्रधानमंत्री कार्यालय पर डायरेक्ट रिपोर्ट कर सकते हैं और Pmo के द्वारा आपको संबंधित कार्यालय से रिपोर्ट दिया जाएगा कि आपका जो शिकायत है उस पर काम हुआ कि नहीं हुआ, इसका स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है और उस रजिस्ट्रेशन नंबर के सहायता से आप अपना स्टेटस देख सकते हैं कि जो आपका कंप्लेन था सोल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो इन सारे चीज़ के यहाँ से मदद ले सकते हैं। दूसरा, अगर आप स्टूडेंट हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो आपके कॉलेज में, आपके ITI कॉलेज में कोई इंस्ट्रक्टर नहीं है, जहाँ पे लैब नहीं है, पढ़ाई नहीं होती है, या कम या किसी कंपनी में आप काम कर रहे हैं, कंपनी वाले वेतन नहीं दे रहे, कंपनी वाले आपको प्रताड़ित कर रहे हैं, आपको नौकरी के साथ धोखाधड़ी हो रही है, तो आप इसका डायरेक्ट कंप्लेन प्रधानमंत्री कार्यालय के पास कर सकते हैं और इसके लिए इस पोर्टल का इस्तेमाल कर सकते हैं और 100% रिजल्ट आपको मिलता है। तो चलिए इस वेबसाइट के बारे में आपको जानकारी देंगे।
के बारे में हम बात कर रहे थे, वो वेबसाइट का जो एड्रेस है P M India dot G O V dot in, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा यहाँ पे P M India dot G O V dot in, इसको गूगल में डालेंगे तो ये पेज खुलेगा। इस वेबसाइट का जो ओरिजिनल पेज है आपको क्लिक करके दिखाता हूँ, इस तरह का ये पेज आएगा। आप देख सकते हैं इस वेबसाइट का ओरिजिनल पेज ये है, लेकिन कोरोना की वजह से एक पेज और ऐड कर दिया गया ये वाला, जिसके कारण आपका मेन पेज नहीं दिख पा रहा है। लेकिन आप यहाँ से क्लिक करके मेन पेज पे आ सकते हैं। ये मेन पेज है, भारतीय प्रधानमंत्री का ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसको प्रधानमंत्री कार्यालय भी बोला जाता है। और इस वेबसाइट के बारे में हम बात कर रहे थे कि इस वेबसाइट पे आप आएंगे तो यहाँ पे लैंग्वेज, भाषा को चेंज करने के लिए ऑप्शन है। हिंदी है तो हिंदी पर क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट पूर्णतः हिंदी में हो जाएगा। देखिए पीएम इंडिया लिख रहा है, सूची लिख रहा है इत्यादि सारा चीज़ हिंदी में हो जाएगा। और इस वेबसाइट को जब आप इंग्लिश में रखेंगे तो ये सारा डिटेल्स इंग्लिश में आपको दिखाई देगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप जिस भी लैंग्वेज के साथ कंफर्टेबल हैं आप उस लैंग्वेज को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारा लैंग्वेज यहाँ पे अवेलेबल है। इसके बाद हम चलेंगे तो इसके बाद जैसे वेबसाइट के स्क्रॉल करके नीचे आइएगा तो जिस मैटर के बारे में हम बात कर रहे थे आपको आपके सामने ये दिखाई दे रहा होगा, इंटरेक्ट विथ पीएम। पहला ऑप्शन है कि share your ideas, insight and thoughts. ये आपके पास कोई आइडियाज है, कोई विचार है, कोई ऐसा सुझाव है जो प्रधानमंत्री को देना चाहते हैं, या आपके पास कोई ऐसा आइडिया है जिससे आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं या गवर्नमेंट को बताना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे शेयर कर सकते हैं, डायरेक्टली प्रधानमंत्री तक भेज सकते हैं, प्रधानमंत्री कार्यालय तक भेज सकते हैं या भारत सरकार को भेज सकते हैं। और यहाँ पे आपके पास कोई शिकायत है, किसी भी समस्या को लेकर परेशानी है, वो परेशानी खुद का पर्सनल हो या पब्लिक का हो, या कोई प्रधानमंत्री जी को मैसेज देना चाहते हैं, तो आप यहाँ से इस पे क्लिक करके आप कर सकते हैं। तो चलिए हम इस वीडियो में बताएंगे कि आपको प्रधानमंत्री के पास किस तरह से मैसेज पहुंचा सकते हैं। कोई शिकायत हो, कंपनी में काम कर रहे हैं, कंपनी वाले आपको परेशान कर रहे हैं, सैलरी नहीं मिल रहा है, या किसी भी राज्य सरकार के प्रति आपका कोई इंक्वायरी है, या कोई भी समस्या आपके आसपास क्षेत्रों में दिखाई देती है, आप प्रधानमंत्री कार्यालय तक पहुंचाना चाहते हैं, तो आपको write to the prime minister यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो चलिए इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ये मैसेज आएगा, कोरोना का मैसेज है, इसको हम नो कर देंगे तो एक नया पेज खुलेगा। देखिए पेज खुल रहा है और इस तरह से ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा डिटेल्स आपको भरना होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है write to the prime minister, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये रेड कलर में दो चीज़ें लिखी गई है। जहाँ पे स्टार लगा हुआ है वो मैंडेटरी है, मतलब अनिवार्य है। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टार लगा है, यहाँ पे स्टार लगा है, मतलब इसको सिलेक्ट करना आपको अनिवार्य होगा। यहाँ पे अपना नाम डालेंगे आप, जो भी आप जिस भी नाम से आप शेयर करना चाहते हैं। इसके बाद अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर अदर, और इसके बाद कंट्री, अगर आप इंडिया से हैं तो इंडिया पर क्लिक कर देंगे, नहीं तो अदर कंट्री से, किसी भी कंट्री अदर कंट्री है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो हम इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट करेंगे। एड्रेस यहाँ पर आपको डालना होगा, जो आपका एड्रेस होगा प्रॉपर एड्रेस आपको यहाँ पे देना होगा। आप गलत एड्रेस कभी नहीं टाइप करेंगे, क्योंकि आप जो मैसेज दे रहे हैं वो प्रधानमंत्री कार्यालय का के पास अपना मैसेज दे रहे हैं, तो एड्रेस सही होना चाहिए। इसके बाद पिन कोड का ऑप्शन है, पिन कोड यहाँ डालेंगे। इसके बाद स्टेट, आप अपने स्टेट को सिलेक्ट करेंगे, जिस भी स्टेट से आप हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाएगा, उसको भी आपको यहाँ सिलेक्ट करना होगा। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं बिहार सेलेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम आ चुका है, बिहार के सारे डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे दिखा रहा है। तो आप यहाँ से किसी भी डिस्ट्रिक्ट, जिस जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं या जिस जिला के आप निवासी हैं उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे फ़ोन नंबर दिया गया है और फ़ोन नंबर को अगर आपके पास फ़ोन नंबर है तो एसटीडी के साथ आईएसडी कोड होता है, उसके साथ आपको यहाँ डालना होगा, नहीं तो कोई कंपलसरी नहीं है, ये डालना कोई ज़रूरी नहीं है। देखिए यहाँ पे स्टार लगा हुआ है, मतलब मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको देना बेहद ज़रूरी है, तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आप डालेंगे और मोबाइल नंबर वैसा मोबाइल नंबर डालना हो जहाँ पे आपको मैसेज रिसीव हो। अगर आप मैसेज वैसा मोबाइल नंबर डाल दीजिए जिस पर मेल मैसेज नहीं आएगा तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा कि आप जो शिकायत किए हैं उसका स्टेटस आप नहीं देख पाएंगे। इसके बाद ईमेल आईडी, बिल्कुल वही ईमेल आईडी डालना है जो चालू है, जो प्रेजेंट में आप जिसको यूज करते हो, क्योंकि उसी पे आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा और उस रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू आप अपना कंप्लेन का स्टेटस दे सकते हैं कि आपके कंप्लेन को क्या सोल्यूशन कोई दिया गया है या नहीं। इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे, किस कैटेगरी का आपका कंप्लेन है, क्या आप प्रधानमंत्री को मैसेज रिक्वेस्ट देना चाहते हैं या प्रधानमंत्री साहब मिलना चाहते हैं या कोई विशेष है प्रधानमंत्री को देना चाहते हैं या फाइनेंशियल कोई फ्रॉड स्कैम हुआ उसके बारे में कोई आ, आपको जानकारी है जो शेयर करना चाहते हैं, या आप कोई सजेशन या फीडबैक देना चाहते हैं, या कोई पब्लिक को लेकर जो समस्याएं हैं उसके प्रति आप कुछ लिखना चाह रहे हैं। तो मेनली हम जो आज करने वाले हैं एक पब्लिक के साथ जो समस्या है उसके बारे में हम लिखेंगे। आज हम लिखने वाले हैं बिहार अनुदेशक बहाली को लेकर। तो आप यहाँ पे ये, क्योंकि ये पब्लिक इशू है तो पब्लिक यहाँ पे करके यहाँ पे आप सारा जो भी समस्या है आपको यहाँ पे 4000 वर्ड्स दिए जाते हैं, 4000 वर्ड्स में आपको यहाँ पे लिख देना है। नहीं तो आपके साथ एक और ऑप्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे पीडीएफ अपलोड करने का ऑप्शन दिया हुआ है और पीडीएफ अपलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे येस बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से चूज फाइल करेंगे। जब चूज फाइल करेंगे तो आप कंप्यूटर में आ जाएंगे, यहाँ से आप पीडीएफ अपलोड कर सकते हैं। अगर पीडीएफ अपलोड नहीं कर सकते हैं तो आप यहाँ से मैसेज टाइप कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे ये जो इमेज दिख रहा है इसमें जो नंबर लिखा हुआ है इसको यहाँ पे टाइप कर देना है और सबमिट कर देना है। सबमिट करेंगे तो आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। तो चलिए दिखाते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर आपको कैसे मिलेगा। से आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल चुका है ये, और इसको नोट डाउन कर लेंगे आप। और इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है नोट में कि kindly note your registration number for further reference and email has been send to email ID. ये जो ईमेल आईडी मेरा है इस पर सेंड कर दिया गया है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि ईमेल आईडी ओपन करके हम देखते हैं कि क्या मैसेज आया हुआ है। आप अपना ईमेल आईडी चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पे लिख रहा है कि dear sir madam, your communication has been registered with registration number इतना। ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर इससे अनुसार रजिस्टर्ड कर लिया गया है। आप प्लीज़ विजिट को एक वेबसाइट दे दिया गया है यहाँ पे P G portal dot G O V dot in. इस पर क्लिक करके आप अपना स्टेटस को देख सकते हैं कि आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो आपने कंप्लेन किया था, उसके रिगार्डिंग प्रधानमंत्री कार्यालय से क्या स्टेटस है, क्या उस पर काम हुआ नहीं हुआ, इसको आप यहाँ पे जांच सकते हैं। तो चलिए डायरेक्टली इस पोर्टल को ओपन करते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालते हैं। तो जो मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर इसको हम कॉपी यहाँ पे कर लेते हैं, कॉपी करके रख लिए और यहाँ पे इसको ओपन करते हैं। जैसे आप ओपन करेंगे, थोड़ा सा टाइम ले रहा है, ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं ये वेबसाइट ओपन हो चुका है और यहाँ पे जो मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है उसको हम यहाँ पे चेक करेंगे कि मेरा जो कंप्लेन था उस पर अभी किस तरह से इस पर काम हुआ है। तो यहाँ पे तो यहाँ पे देख सकते हैं पहला ही ऑप्शन है कि व्यू स्टेटस। व्यू स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है हमसे, तो रजिस्ट्रेशन नंबर मैंने यहाँ पे डाल दिया। इसके बाद ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मांग रहा है, जो आप ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर दिए थे उसको यहाँ पे टाइप करना होगा। और इसके बाद ये सिक्योरिटी कोड है जिसको कैप्चा हम लोग बोलते हैं, इसको हम सिंपली टाइप टाइप कर देंगे और इसके बाद सबमिट करेंगे। जैसे ही सबमिट जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है मेरे नाम के साथ जो कंप्लेन हम किए थे और डेट ऑफ रिसिप्ट, रिसिप्ट का भी डेट दिखा रहा है कि आज 9 जून है, 9 जून को, और received by ministry of department prime minister office मतलब Pmo भारतीय प्रधानमंत्री कार्यालय के तरफ से इसको रिसीव कर लिया गया है। और जो प्रॉब्लम था उसको मैंने यहाँ पे लिखा था, ये यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है आपको। इसके बाद date of action, current status received किया गया है, बता रहा करंट, क्योंकि अभी जस्ट मैंने किया है, forwarded to prime minister office, prime minister office को दे दिया गया है। और ऑफिसर्स नेम श्री अंबुज शर्मा, जिस ऑफिसर्स के पास ये कंप्लेन को दर्ज किया गया, भेजा गया, उनका नाम है श्री अंबुज शर्मा। ऑफिस डेजिग्नेशन है अंडर सेक्रेटरी है पब्लिक, आ, इनका जो पद है प्रधानमंत्री कार्यालय में अंडर सेक्रेटरी है पब्लिक पब्लिक के लिए। और यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कॉन्टैक्ट एड्रेस दिया गया है, public wing fifth floor rail Bhavan new Delhi. और उनका ईमेल एड्रेस और उनका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दिया गया है। आप पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उनसे सलाह ले सकते हैं या उनको मैसेज दे सकते हैं कि मैंने कंप्लेन किया था, इस कंप्लेन का मेरे पास अभी तक कोई अगर स्टेटस नहीं मिलता है तो आप इनसे पूछ सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। यहाँ से इसको प्रिंट करके रख सकते हैं, क्योंकि आगे जब भी आप इसके बारे में बात करेंगे, कंप्लेन करेंगे प्रधानमंत्री कार्यालय, तो आप इससे दिखा सकते हैं कि मैंने कंप्लेन किया था। तो यहाँ से प्रिंट का ऑप्शन है, यहाँ पे प्रिंट करेंगे लेंगे तो आपका प्रिंट आ जाएगा। यहाँ से हम सेव कर लेंगे इसे।
तो इस तरह से प्रधानमंत्री कार्यालय जो वेबसाइट है, इस पर आप प्रधानमंत्री को डायरेक्टली कंप्लेन कर सकते हैं। और ज़रूरी भी है कि आपके पास बहुत सारी समस्याएं होंगी, आपको कंपनी को लेकर समस्याएं होगा, आपको वेतन नहीं मिलता होगा, आपके डिपार्टमेंट में बहुत सारे लोग आपको परेशान करते होंगे, तो बहुत सारा बहुत तरह की चीज़ें हैं यहाँ पे, और कोई नहीं सुन रहा है तो आप यहाँ पे एक बार कंप्लेन करेंगे। आपके कंप्लेन अगर जेन्युइन होंगे, मतलब कंप्लेन में दम होगा कि अच्छा कंप्लेन है, तो ज़रूर भारतीय प्रधानमंत्री के कार्यालय द्वारा एक्शन लिया जाता है और यहाँ पे आप कंप्लेन कर सकते हैं। ये आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे। इसलिए शेयर करना ज़रूरी है क्योंकि आ, हमारे समाज में बहुत सारे परेशानियाँ हैं, बहुत सारे बुराइयाँ हैं, बहुत सारे लोग आपकी बातें नहीं सुनते हैं। आप कहीं भी जाते हैं तो मनमानी ढंग से ऑफिसर लोग काम करते हैं, या किसी तरह की कोई समस्याएं हैं तो आप डायरेक्टली प्रधानमंत्री कार्यालय तक पहुंचा सकते हैं, कैबिनेट मंत्रालय तक अपना शिकायत को पहुंचा सकते हैं, उस पर कार्रवाई हो सकती है। इसके अलावा कोई आइडियाज होगा जो भारत सरकार के लिए बेहतर हो सकता है और उस आइडिया पर अगर भारत सरकार काम करता है तो आपको काफ़ी पॉपुलैरिटी मिलती है। तो इस तरह तरह की चीज़ें अगर लोगों में मैसेज जाएगा, हो सकता है किसी का कंप्लेन हो, हो सकता है किसी के पास ऐसा आइडिया हो जिससे भारत सरकार को फ़ायदा मिल सकता है, उस व्यक्ति को फ़ायदा मिल सकता है, इसीलिए इसे शेयर करना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए आज के लिए बस इतना था। Thank you so much. फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो और एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए।